हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा जो है काफ़ी ज़्यादा आने वाला है, क्योंकि बहुत सारे नए शो आने वाले हैं। बड़े बड़े प्रोडक्शन जो हैं इधर उधर भाग रहे हैं कि भैया हमें अपने शो पे ना बेस्ट टाइमिंग चाहिए। ऐसे में फिर चाहे स्टार हो, कलर हो, जी हो या फिर सब टीवी हो या सोनी हो, हर कोई एंटरटेनमेंट में एक दूसरे को मात देने को तैयार हो रहा है। ऐसे में एक प्रोडक्शन अपने एक शो को संभाल नहीं पा रहा है और वो नए नए शो की तैयारी कर रहा है। चलिए भाई, कहते हैं ना कि एक लुटिया डूब रही है तो दूसरे को तो खड़ा करना ही पड़ेगा। तो वैसे ही उसी के बीच में लीला, यानी कि लीला जी अपना एक नया शो उतारने वाली हैं। भाई वैसे तो वो बंगला में काफ़ी फेमस हैं और हिंदी टेलीविज़न में उनका jhanak शो स्टार प्लस पे आप देख रहे हैं, काफ़ी सुर्खियों में है और काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट है और जो है फैंस को काफ़ी पसंद आ रहा है और टॉप फाइव में भी कहीं ना कहीं बना हुआ है। उसी के बीच में जो है आपका jhanak के बाद अब मैम अपना एक नया शो स्टार प्लस पे लाने की तैयारी में चल रही थी। अचानक से जब उन्हें लगा कि स्टार प्लस पे कोई भी स्लॉट खाली नहीं है, सभी शो बेस्ट टाइमिंग पे, प्राइम टाइम पे अच्छी टीआरपी दे रहे हैं, तो ऐसे में जो है अर्ली टाइम या लेट टाइम उनको मिल रहा था। ऐसे में वो थोड़ा सा सोचा कि अर्ली टाइम और लेट टाइम जो है टीआरपी इतना ज़्यादा जल्दी नहीं निकलता है, इसीलिए उन्होंने अपने शो को सोचा क्यों ना मुझे एक बार कलर से डिस्कस कर लेना चाहिए। तो वो कलर के पास पहुंची और कलर से कहा कि मुझे जो है प्राइम टाइम चाहिए। तो ऐसे में कलर रेडी हो गया है उन्हें प्राइम टाइम देने के लिए। ऐसे में सोशल मीडिया में फैंस कह रहे हैं रग्गू शो को लाता रहता है और हटाता रहता है। भाई कलर का नाम ही लोगों ने रग्गू रख रखा है। तो ट्विटर पे जो है कह रहे हैं रग्गू ऐसे कितने शो लाएगा, साल शुरू हुआ नहीं कितने शो लॉन्च कर दिए हैं और इतने शो आने वाले हैं और इतने शो के प्रोमो दे रखे हैं। तो ऐसे में जो है अब लीला मैम अपना नया शो जो है लाने वाली हैं आपका कलर पे, जिसकी स्टोरी जो है आपकी गुजराती पे डिपेंड होगी। गुजराती बैकग्राउंड होता है, इस तरह के शो आप देख चुके हैं। ऐसे में एकता कपूर ने यह है मोहब्बतें जैसा शो फैंस को दिया था और बहुत ज़्यादा पसंद आया था, जहाँ पे गुजराती और मराठी की स्टोरी दिखाई गई थी, या कहे गुजराती और जो है पंजाबी की स्टोरी दिखाई गई थी। इन दिनों भी जो है राजन शाही भी इस तरह का शो लाए हुए हैं, बातें कुछ अनकही सी, जिसका कॉन्सेप्ट फैंस को काफ़ी पसंद आ रहा है और जोड़ी भी काफ़ी पसंद आ रही है। तो ऐसे में लीला मैम को लगा कि आज हिंदी टेलीविज़न में गुजराती और पंजाबी का मिक्सचर शो बहुत कम देखने को मिलता है। तो ऐसे में वो उस तरह का बैकग्राउंड का शो आपके सामने लॉन्च करने वाली हैं। अब बात करते हैं, सुनने में आ रहा है, खबरें हैं कि जो है लास्ट वीक इस शो की शूटिंग शुरू हो चुकी है। अभी चेहरों के नाम सामने नहीं आए हैं कि ये कौन से चेहरों को इन्होंने लिया है, किसको अप्रोच किया है या शूटिंग शुरू भी हुई है या नहीं। क्योंकि कहते हैं ना कि जब धुआं उठता है तो आग तो कहीं ना कहीं लगी ही है। तो ऐसे में या तो कोई अपने कास्ट का नाम अभी नहीं बताना चाहता है जब तक प्रोमो लॉन्च नहीं हो जाता है। ऐसे में इन्होंने jhanak की भी कास्ट को एकदम फाइनल नहीं करा था, लेकिन सोशल मीडिया में इनकी क्लिप काफ़ी वायरल हो गई थी जब उन्होंने वाराणसी में शूटिंग किया था। अब बात आती है कि क्या फैंस एक आइडिया लगा रहे हैं कि pranali rathod को ले सकते हैं या फिर shivangi josi को ले सकते हैं। अगर इनके शो को, पीछे वाले शो को देखा जाए तो ये कुछ कलर फेयर लड़कियों को लेती हैं या कलर फेयर एक्टर्स को लेती हैं, जैसे कि हिबा भी काफ़ी फेयर कलर है तो उनको लिया है। तो उम्मीद है कि pranali rathod, shivangi josi का इंडस्ट्री में काफ़ी फेयर कलर में जाना जाता है या माना जाता है, तो ऐसे में हो सकता है कि उनको लॉन्च करें। और शो का नाम जो है parna, सुनने में आ रहा है कि जो टाइटल शो का नाम होगा parna होगा, एक फीमेल की स्टोरी होगी। अब देखना है कि वो फीमेल गुजराती होती है या फिर पंजाबी होती है, वो तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। पर इनके शो के नाम बहुत छोटे होते हैं, जैसे jhanak, parna, इस तरह के शो इनके देखे गए हैं। तो आप कितने एक्साइटेड हैं लीला मैम के शो को देखने के लिए, और कलर क्या वाकई ही प्राइम टाइम दे देगा, अपने पॉपुलर शो को क्या वाकई हटा देगा? कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।